जबलपूर में वन विभाग जबलपूर की टीम ने सहचपूर की ग्रांग वर खेड़ा में दो आरोपियों को गिरफतार किया है जिनके पास से पांच पूरे में रखा करीब 200 किलो चंदन की लकडी चप्त की है उक्तिकार वही जबलपूर और शहपूरा वन विभाग के अमले द्वारा की गई है वन परिशेतर अदिकारी जबलपूर के अपूरव शर्मा ने बताये कि शहपूरा परिशेतर अंतरगत मुगभी से सूचना प्राप्त कर वहां चेकिंगे दोरान एक संदिक्द सफेद रंकी ओमनी वेन को रोकने की कोशिश की लेकिन वह रुकी नहीं इसका पीछा कर शहपूरा परिशेतर का स्टाफ परिशेतर सायक राजेंदर गिरेवाल और उतकरश मुष्र सहित सभी करमचारी सहचपूर के पास बरखेडा गांफ पहुचे जहां रास्ता बन था एवं वहां को लॉक करके आरोपी फरार हो गए थे गाववालों से पूस पूस्ताज जारी है परिशेतर दिकारी एवां उनके स्टाफ के यह एहन और बड़ी कारवा ही है जबलपूर वन मंडल में चंदन इससे पहले कभी नहीं पकड़ा गया है गौर्टलवे की अभयोकते द्वारा बताये गया है कि वह चंदन की लकड़ी गोटे गाव से लेक जो क्या रही है इसी दौरा हमने शैपुरा परिशेत के अंतरगत समझ स्टाफ के दौरा वहां चकिंग कारी शुरू किया गया इस दौरान एक वहां जो सपीद रंक की उमनी वेन है वह बहुत तेज रता से निकली और रुकी नहीं गई उसका पीच्छा किया गया है तो व पूशता अचकर उनकी साहता लेकर हमने आरोपयों को पूथ दौनों को गिरफ में ले लिया है और उसमें से करीब बांच बोरों में रदबग 200 किलो चंदन की लकडी बरामत की गई है इस करवाई में सबसे यादा योगदान राये परिशेत साहिक जो शैपरा के हैं श्री इसका अभी तोल हो रहा है वजन नाप करके हम आपको इजेक्ट में बता देगा है इसी तरह कि और खबरे देखने के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे न्यूज 69 चैनल चब तक के लिए धन्यवाद झाल